नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के सवा करोड़ लोगों के राशन पर संकट। Jharkhand में एक करोड़ पच्चीस लाख से अधिक लाभुकों को अगस्त महीने में मिलने वाले राशन पर संकट है। इसका मूल कारण है कि केंद्र ने राज्य को मिलने वाले अनाज में से चौहत्तर हजार मीट्रिक टन की कटौती कर दी है। अगस्त महीने के लिए निर्धारित खाद्यान्न के कुल आवंटन लगभग एक लाख छियालीस हजार मीट्रिक टन के विरुद्ध चौहत्तर हजार मीट्रिक टन की कटौती कर दी गई। इसकी वजह से राज्य के आधे से अधिक लाभुक को खाद्यान्न नहीं मिल पाएगा। आंकड़ों के अनुसार राज्य में दो पॉइंट सात नौ करोड़ लाभुकों को केंद्र अनाज देता है। इस बार करीब पचास फीसदी की कटौती कर दी गई है। ऐसे में करीब सवा करोड़ लोगों को अनाज मिलने पर संकट गहरा गया है। Jharkhand के खाद्य आपूर्ति मंत्री रामेश्वर उरांव ने भी स्वीकार किया है कि चौहत्तर हजार मीट्रिक टन अनाज की कटौती से राज्य के समक्ष यह संकट खड़ा हो गया है। केंद्र का कहना है कि Jharkhand को यह अनाज पहले ही आवंटित कर दिया गया है, लेकिन अनाज वितरण का पोर्टल बताता है कि चौहत्तर हजार टन अनाज बांटा ही नहीं गया है। स्कूलों में बच्चों की आंख जांच, मिलेगा निःशुल्क चश्मा। Jharkhand के सरकारी स्कूलों के बच्चों की आंखों की जांच एक सितंबर से की जाएगी। जिन बच्चों को चश्मे की आवश्यकता होगी उन्हें निःशुल्क में चश्मा भी दिया जाएगा। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग और स्वास्थ्य विभाग के संयुक्त तत्वावधान में यह अभियान चलाया जाएगा। बता दें, राज्य के सभी स्कूलों में विद्यालयवार एक सितंबर से इक्कीस सितंबर तक बच्चों की आंखों की प्रारंभिक जांच की जाएगी। इसमें स्कूलों के नामित एक एक शिक्षक बच्चों की आंखों की जांच करेंगे। बच्चों को नज़दीक और दूर के अक्षर शब्द पढ़वाए जाएंगे। जिन बच्चों की आंखों में समस्या दिखेगी उन्हें क्लस्टर स्तर तक लगाए जाने वाले कैंप में आंखों की विस्तृत जांच कराई जाएगी। क्लस्टर कैंप तीन अक्टूबर से 20 अक्टूबर तक सभी प्रखंडों के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में आयोजित होना है। इसमें बच्चों को दवा भी दी जाएगी, आंखों का पावर लिया जाएगा और चश्मा बनाने की प्रक्रिया भी शुरू की जाएगी। Jharkhand में मानसून कमजोर, अब 23 को अच्छी बारिश। Jharkhand में मानसून के अगले 24 घंटे तक कमजोर रहने के आसार हैं। हालांकि 22 अगस्त से फिर से जोर पकड़ने की उम्मीद है। Ranchi समेत राज्य के कुछ भागों में अगले 24 घंटे में हल्के से मध्य दर्जे की बारिश के आसार हैं। वहीं अगले ही दिन 23 अगस्त को Jharkhand के सभी स्थानों पर अच्छी बारिश होने का मौसम पूर्वानुमान ने लगाया है। इस दौरान संताल परगना में कहीं-कहीं भारी बारिश होने या येलो अलर्ट जारी किया गया। वहीं राज्य में पिछले 24 घंटे में कुछ जगहों पर हल्की बारिश हुई। सबसे अधिक बारिश पश्चिमी सिंहभूम के मंझारी में 28 मिलीमीटर हुई है। Ranchi के नामकुम में 10.2 मिलीमीटर वर्षा रिकॉर्ड की गई है।
Jharkhand में अमीन बहाली की प्रक्रिया जल्द शुरू करने की मांग। Jharkhand प्रशिक्षित अमीन एसोसिएशन की बैठक रविवार को ऑक्सीजन पार्क में हुई। बैठक में अमीन बहाली की नियमावली, सिलेबस व प्रक्रिया पर चर्चा की गई। सर्वसम्मति से सरकार से शीघ्र अमीनों की बहाली निकालने की मांग की गई। मौके पर Jharkhand प्रशिक्षित अमीन एसोसिएशन ने केंद्रीय संयोजक अमन तिवारी कहा है कि लंबे समय से बहाली के लिए मांग हो रही है। हाल के दिनों में सरकार ने इस पर कदम भी बढ़ाया है। एसोसिएशन के अध्यक्ष गौरव अग्रवाल बोले, यदि अमीनों की अस्थायी की गई तो राज्य में हो रहे भूमि विवाद व उससे उत्पन्न समस्याओं का निराकरण हो सकता है। बैठक में मांग की गई है कि अमीन बहाली में एक वर्षीय सर्टिफिकेट कोर्स व दो वर्षीय आईटीआई सर्वेयर दोनों को शामिल किया जाए। बैठक में वीरेंद्र यादव शामिल थे। सहायक अध्यापकों ने नौ घंटे की परीक्षा पर विचार करने की मांग की। एकीकृत सहायक अध्यापक संघर्ष मोर्चा ने मुख्यमंत्री Hemant सोरेन से मांग की है कि सहायक आचार्य के लिए नौ घंटे की परीक्षा पर पुनर्विचार करे। सहायक आचार्य नियुक्ति नियमावली में 20 वर्षों से कार्यरत सहायक अध्यापक को सात से नौ घंटा परीक्षा देकर सहायक आचार्य बनाने पर पुनर्विचार करने की आवश्यकता है। सरकार पारा शिक्षकों को सहायक शिक्षक बनाती तो परीक्षा देने में कोई आपत्ति नहीं थी, लेकिन सहायक आचार्य परीक्षा के लिए कार्यरत सहायक अध्यापक परीक्षा ली जाती है तो सहायक अध्यापकों के लिए नाइंसाफ़ी होगी। पारा शिक्षकों द्वारा कंप्यूटर पर सात से नौ घंटा का परीक्षा देना किसी भी दृष्टि से संभव नहीं लग रहा। ऐसे में यह महसूस हो रहा है कि सरकार को बहाली न करना और 20 वर्षों से कार्यरत सहायक अध्यापकों को मानसिक रूप से प्रताड़ित करना है। सीबीएसई का निर्देश, एलओसी में गलत जानकारी दी तो परीक्षा से वंचित हो सकते हैं छात्र। सीबीएसई ने 2024 में होने वाली दसवीं और बारहवीं बोर्ड परीक्षा के लिए स्कूलों से लिस्ट ऑफ कैंडिडेट एलओसी मांगा है। साथ ही निर्देश दिया है कि एलओसी भरते समय स्कूल विशेष सावधानी बरते, नहीं तो गलती होने पर विद्यार्थियों को परीक्षा से भी वंचित होना पड़ सकता है। बोर्ड ने स्कूलों को भेजे गए निर्देश में साफ कहा है कि अगर लिस्ट ऑफ कैंडिडेट्स वाले फॉर्म को सही ढंग से नहीं भरा गया तो ऐसे छात्रों को बोर्ड परीक्षा में बैठने की अनुमति नहीं दी जाएगी। पिछले वर्ष एलओसी में सुधार के लिए बोर्ड को कई बार तिथि बढ़ानी पड़ी थी। स्कूलों के आग्रह पर ऐसा करना पड़ा था, इसलिए इस बार स्कूलों को सही ढंग से फॉर्म भरने के लिए कहा गया है। तीन तरफ सीआरपीएफ कैंप के बावजूद गीतीलप्पी में माओवादियों का आतंक। Jharkhand में माओवादियों के आतंक का एक नया उदाहरण सामने आया है। पश्चिमी सिंहभूम के गोइलकेरा में गीतीलप्पी चौक में कदमडीहा पंचायत के उप मुखिया डोरसोना सुरीन के बड़े भाई रांदो सुरीन की भाकपा माओवादियों ने बीती रात हत्या कर दी। बताया जा रहा है धारदार हथियार से सुरीन की हत्या माओवादियों ने की है।
उन्होंने मौत के बाद शव को गीतिलपी में बीच सड़क पर फेंक दिया। इस घटना के बाद क्षेत्र में दहशत का माहौल है। सुरीन की हत्या मुखबिरी के शक में की गई है। माओवादियों ने उनके शव के साथ एक पर्चा भी छोड़ा है, जिस पर लिखा गया है कि पुलिस की मुखबिरी करने के लिए सुरीन को यह सजा दी गई। पर्चे पर आगे यह भी लिखा है कि काफ़ी समझाने और चेतावनी देने के बाद भी सुरीन पुलिस का मुखबिरी बना रहा, जिसकी वजह से हत्या कर दी गई है। टमाटर के बाद अब भाव खाने लगा प्याज। आसमान छू रहे टमाटर के भाव में गिरावट जारी है। एक सप्ताह में टमाटर के भाव में भारी गिरावट हुई है। सप्ताह भर पहले राजधानी Ranchi में टमाटर जहां एक सौ बीस रुपये प्रति किलो बिक रहा था, अब भाव गिरकर साठ रुपये पर पहुंच गया है। टमाटर के मूल्य में कमी से जहां लोगों को राहत मिली है, वहीं प्याज के भाव में लगातार वृद्धि से किचन का बजट बिगड़ रहा है। पंद्रह दिनों में प्याज का भाव पच्चीस रुपये प्रति किलो से बढ़कर पैंतीस रुपये प्रति किलो तक पहुंच गया है। टमाटर की लाली उतर रही है तो दूसरी ओर प्याज का भाव खा रहा है। दुकानदारों की माने तो सावन के बाद प्याज के मूल्य में और वृद्धि हो सकती है। Ranchi में महाराष्ट्र के नासिक से प्याज पहुंच रहा है। गढ़वा में पति की चाकू से गोद कर हत्या, पत्नी ने दिया अंजाम। Jharkhand के गढ़वा से सनसनीखेज मामला सामने आया है, जहां मेराल थाना क्षेत्र स्थित गेरुआ सोती गांव में पत्नी ने अपने भाइयों के साथ मिलकर पति की चाकू से गोद कर हत्या कर दी। मृतक की पहचान गेरुआ सोती निवासी अब्दुल सत्तार अंसारी के रूप में हुई है। बता दें, घटना के बाद पहुंची पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम करवाकर परिजनों को सौंप दिया है। ऑपरेशन डबल बुल से हथियारी जब्त का मामला, सोलह के खिलाफ चार्जशीट। राष्ट्रीय जांच एजेंसी ने पिछले साल लोहरदगा लातेहार सीमा पर स्थित बुलबुल जंगल में ऑपरेशन डबल बुल के दौरान पिछले साल 28 हथियार जब्त के मामले में एक महिला सहित 16 आरोपियों के खिलाफ पूरक आरोप पत्र दायर किया। इन लोगों पर भारतीय दंड संहिता, शस्त्र अधिनियम, विस्फोटक पदार्थ अधिनियम, आपराधिक कानून संशोधन अधिनियम और गैरकानूनी गतिविधियां अधिनियम की विभिन्न धाराओं के तहत पूरक आरोप पत्र शनिवार को एक विशेष अदालत में दायर किया गया है। Ranchi में उत्पाद विभाग की बड़ी कार्रवाई, छह गिरफ्तार। सहायक आयुक्त उत्पाद के निर्देश पर शनिवार की रात राजधानी Ranchi के विभिन्न थाना क्षेत्र में अवैध शराब के विरुद्ध अभियान चलाया गया। इस कार्रवाई में उत्पाद विभाग की टीम ने आधा दर्जन आरोपियों को गिरफ्तार किया है। इस दौरान भारी मात्रा में अवैध देसी शराब बरामद किया गया। जानकारी के मुताबिक Ranchi के विभिन्न इलाकों में शनिवार को पुलिस ने अवैध शराब के खिलाफ अभियान चलाया। इस दौरान टाटी सिलवे थाना क्षेत्र के होराप से छापेमारी कर एक आरोपित को गिरफ्तार किया गया। साथ ही मौके से 600 लीटर चुराई शराब बरामद किया गया। वहीं आरोपितों को पुलिस की जानकारी मिलते ही चार आरोपित मौके से फरार भी हो गए हैं।
एमडीएम की ऑडिट टीम पर शिक्षकों ने लगाया मुद्रा दोहन का आरोप। पूर्वी सिंहभूम के गालूडीह स्थित बीआरसी में 19 और 21 अगस्त को प्रखंड के 116 प्राथमिक और मध्य विद्यालयों में संचालित मध्याह्न भोजन का ऑडिट निर्धारित किया गया। इसका आदेश जिला शिक्षा अधीक्षक ने पत्र जारी कर दिया है। जिले से ऑडिट टीम शनिवार को गालूडीह बीआरसी पहुंची। सूचना मिलते ही Jharkhand प्राथमिक शिक्षक संघ के प्रमंडल अध्यक्ष उत्तम दास के नेतृत्व में काफी संख्या में शिक्षक पहुंचे। दोबारा ऑडिट का विरोध करते हुए बहिष्कार भी कर दिया। शिक्षकों का कहना था कि फरवरी 23 में एमडीएम का ऑडिट हुआ है, फिर अब दोबारा क्यों हो रहा है। शिक्षकों ने ऑडिट टीम पर मुद्रा दोहन का आरोप भी लगाया। इससे ऑडिट टीम ने इनकार कर दिया। शिक्षक संघ के उत्तम दास ने कहा है कि फरवरी में ऑडिट के दौरान पटमदा से पैसे लेन देन का एक वीडियो वायरल हुआ था। इस कारण जिला शिक्षा विभाग ने अब ऑडिट को रद्द कर दिया है। Ranchi में 20 सूत्री कार्यक्रम कार्यान्वयन समिति के गठन की मांग। Ranchi जिला कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष डॉक्टर राकेश किरण महतो ने कांग्रेस भवन में रविवार को Jharkhand प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष राजेश ठाकुर एवं विधायक दल के नेता सह ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम से मुलाकात की। इस क्रम में उन्होंने Ranchi जिले में जिला एवं प्रखंड स्तर पर 20 सूत्री कार्यक्रम कार्यान्वयन समिति का यथाशीघ्र गठन करने की मांग की। इस पर राजेश ठाकुर व आलमगीर आलम ने आश्वासन दिया है कि इस दिशा में यथाशीघ्र पहल कर वे मुख्यमंत्री Hemant सोरेन से मुलाकात करेंगे और इस पर विचार भी करेंगे। डॉक्टर राकेश किरण महतो ने कहा है कि Jharkhand के लगभग सभी जिलों में 20 सूत्री कार्यक्रम कार्यान्वयन समिति का गठन हो चुका है, लेकिन किसी कारणवश Ranchi जिले में इसका गठन नहीं किया जा सका है। कारोबारी कमल भूषण और संजय सिंह के हत्यारे के घर कुर्क। Ranchi के कारोबारी कमल भूषण और संजय सिंह हत्याकांड के मुख्य आरोपी कुख्यात छोटू कुजूर के घर की कुर्की जब्ती की गई। इस दौरान पुलिस ने ढोल नगाड़े बजाकर घर का सामान जब्त किया। छोटू कुजूर फरार चल रहा है। बता दें, राजधानी के जाने माने जमीन कारोबारी और बिल्डर कमल भूषण और उनके अकाउंटेंट संजय सिंह के हत्यारे कुख्यात अपराधी कर्मी छोटू कुजूर के घर की रविवार की कुर्की जब्ती की गई। कमल भूषण की हत्या के बाद से ही छोटू कुजूर फरार चल रहा है। फरारी के दौरान उनसे संजय सिंह की भी हत्या करवाई दी। Ranchi में मनाई गई पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की जयंती। पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की उनासीवीं जयंती मनाई गई। देश प्रदेश में कांग्रेस जन और बड़ी संख्या में आम लोगों ने भी पूर्व प्रधानमंत्री को याद किया। Ranchi में भी कांग्रेस के नेताओं के द्वारा अलग अलग जगहों पर कार्यक्रम आयोजित किए गए। जगन्नाथपुर थाना के सामने स्थित राजीव गांधी वरिष्ठ नागरिक उद्यान में राजीव गांधी की प्रतिमा का अनावरण वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने किया। लोक कलाकार पद्मश्री मुकुंद नायक भी अनावरण कार्यक्रम में शामिल हुए और राजीव गांधी के त्याग और बलिदान को याद किया। बता दें, प्रतिमा अनावरण के बाद वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने कहा है कि IT के क्षेत्र में आज भारत का नाम दुनिया भर में लिया जाता है तो इसके पीछे राजीव गांधी की समृद्ध सोच थी।
Jharkhand में हर माह तेईस सौ लोग डॉग बाइट के शिकार। Jharkhand में हर एक लाख की आबादी में औसतन तीस लोग डॉग बाइट कुत्ता के काटने के शिकार हो रहे हैं। इसमें आवारा और पालतू दोनों तरह के कुत्ते के द्वारा काटने के मामले शामिल हैं। इधर राज्य में कुत्ता काटने के आंकड़े बढ़े हैं। स्वास्थ्य विभाग के आंकड़े के अनुसार वर्ष 2023 के सात माह जनवरी से जुलाई तक में लगभग 16,500 लोग डॉग बाइट के शिकार हुए हैं। यानी हर माह राज्य में औसतन तेईस सौ लोग कुत्ता काटने के शिकार हो रहे हैं। सात माह में राजधानी Ranchi में सबसे ज़्यादा तीन हज़ार इक्यानवे लोगों के कुत्ता काटने के मामले सामने आए हैं। वहीं गुमला में छब्बीस सौ बीस, गिरिडीह में उन्नीस सौ छत्तीस और देवघर में ग्यारह सौ संतानवे लोग डॉग बाइट के शिकार हुए हैं। धन्यवाद।